Hello friend, welcome to my kitchen. आज हम शेयर करने जा रही हूँ केले की फूल की रेसिपी, जिसे banana flower भी कहते हैं। केले की फूल की सब्ज़ी कोई कोई इसे बनाना नहीं जानते हैं। दोस्तों, सच मानिए ये इतना टेस्टी होगा कि आप इसे बार बार बनाना चाहेंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन तो ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि मैं ऐसे शानदार और टेस्टी रेसिपी आपके लिए लाता रहूँगी। और कुछ भी डाउट हो तो कमेंट करना ना भूलिए। तो चलिए केले की फूल की रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। ये केले का फूल है। केले का फूल का कवर को पहले हम निकाल लेंगे। कवर निकालने के बाद हम फूल को भी निकाल लेंगे। इस प्रोसेस को मैं जूम करके आपको दिखा दूँगी ताकि देखने में आसानी हो। अब हम फूल को साफ़ करेंगे। अब इस तरह से हल्के हाथों से खोल लेंगे फूल को। अब ये जो पेटल टाइप का होगा निचले हिस्सा में उसे फेंक देंगे। ये जो मोटा पार्ट है इसको हम निकाल कर फेंक देंगे। और सारे हम ऐसे ही साफ कर लेंगे फूल को। साफ करने के बाद हम इसे कट कर लेंगे। देखिए बारीकी से मैंने चॉप कर लिया है फूल को। अब एक पतीले में हम डाल देंगे चॉप किया हुआ फूल। जो डंठल और जो पेटल टाइप का था उसे ध्यान से खोलिएगा, नहीं तो फिर कड़वा लगेगा सब्जी अगर आप रख देंगे तो। यहाँ पर मैंने दो गिलास पानी डाल दी हूँ एक पतीले में। पानी डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी नमक और थोड़ी सी हल्दी। नमक हल्दी डालने के बाद हम कवर लगाकर एक उबाल आने देंगे। अब जैसे ही उबाल आ जाए, अब हम स्टरर का हेल्प से पानी को फेंक देंगे। अब कढ़ाई बैठा दी हूँ मैं गैस पे। अब मैं सरसों के तेल डाल दूँगी। अब जैसे ही ऑयल गर्म हो जाए, अब इसमें हम डाल देंगे नारियल, जो ऐसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया था मैंने। नारियल को डालकर मैं हल्का सा फ्राई कर लूँगी। हल्का सा फ्राई होने के बाद हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। अब आलू को हम फ्राई कर लेंगे। आलू को भी हम हल्का सा फ्राई करेंगे। हल्का सा फ्राई करने के बाद इसे हम निकाल लेंगे। अब आलू को भी हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। ये येलो वाली मूंग दाल है, आधा कटोरी। इसे भी हल्का सा भून लेंगे।
आप चाहे तो चना दाल का भी यूज़ कर सकते हैं इसके बदले में, लेकिन चना दाल को आप भिगो दीजिएगा कुछ देरी तक ताकि चना दाल अच्छी तरह से फूल जाए, फिर आप इसमें डाल सकते हैं। मूंग दाल से करने से क्या होता है, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे दाल को। अब इसी ऑयल में हम डाल देंगे दो सूखी मिर्च, एक तेज़पत्ता, थोड़ी सी हींग, चम्मच साबुत जीरा और एक बड़े साइज़ का टमाटर। आप चाहे तो इसमें प्याज का भी यूज़ कर सकते हैं। लंबाई में कट करके आप प्याज को डाल सकते हैं इसमें, लेकिन बिना प्याज बिना लहसुन का बनाऊंगी, इसीलिए मैं प्याज का यूज़ नहीं करूंगी। अब मैं टमाटर को हल्का सा सॉफ्ट होने दूंगी। टमाटर जैसे सॉफ्ट हो जाए, अब मैं इसमें डाल दूंगी एक चम्मच अदरक का पेस्ट और इसे भी मिक्स कर लेते हैं थोड़ा सा। मिक्स करने के बाद हम इसमें मसाले डाल देंगे। जो बेसिक मसाला होता है उसे ही डालूंगी मैं। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच हल्दी पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक।
अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी पानी। थोड़ी सी पानी डालने के बाद मसाले को अच्छी तरह से भून लूँगी। मैं पानी इसीलिए डाली हूँ कि मसाला अच्छी तरह से भून जाए, जले ना, इसलिए।
जब मसाला अच्छी तरह से भून जाए, अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी चीनी। मुझे चीनी डालना पसंद है इसलिए मैं डाली हूँ, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे आलू और मूंग दाल जो हमने फ्राई कर लिया था हल्का सा। इसे डालने के बाद हमें मसाले के साथ मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे केले का फूल जो मैंने छान लिया था पहले। अब इसे भी मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ। अब इसमें हम डाल देंगे फ्राई किया हुआ नारियल और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप मेरे तरीक़ों से एक बार केले का फूल की रेसिपी ट्राई कीजिएगा घर पे, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसे रोटी के साथ खा सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ी सी पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद कवर लगाकर हम थोड़ी देर रुकेंगे। अब कवर निकाल लेती हूँ। आलू भी अच्छी तरह से बॉयल हो चुका है और हम लोग का बनाना फूल की रेसिपी तैयार है। इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच घी। घी देने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। थोड़ी देर रुकने के बाद हम इसको सर्व कर लेंगे। आप भी घर पे ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को एक बार। अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.